दोस्तों, आप कोई भी व्हाट्सएप फ्रेंड को मैसेज यहाँ पे करते हैं तो सिर्फ आपके फ़ोन में डबल टिक दिखाता है, ग्रीन टिक नहीं दिखाता है। तो आप इसको जो है ठीक कैसे करोगे, आपके फ़ोन में ग्रीन टिक जो है व्हाट्सएप में कैसे दिखाएगा, जानने के लिए वीडियो आपको अंत तक देखना होगा। अगर आप ये वीडियो अंत तक देखते हैं तो आपके भी व्हाट्सएप में अगर ये प्रॉब्लम है कि आप किसी भी फ्रेंड को मैसेज करते हैं और वो जो है मैसेज को सीन करता है और यहाँ पे सिर्फ जो है डबल टिक लगता है, ग्रीन टिक नहीं लगता है, तो इस प्रॉब्लम को आप जो है इस वीडियो को देखने के बाद आसानी से ठीक कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, एक फ्रेंड को हम इतना सारा मैसेज किया है, वो मैसेज जो है यहाँ पे हम सीन भी कर रहे हैं दूसरे फ़ोन में, लेकिन क्या दिखा रहा है देख सकते हैं, यहाँ पे दिखा रहा है कि सिर्फ डबल टिक है, ग्रीन टिक जो है यहाँ पे नहीं आ रहा है। इससे तो हमें पता नहीं चलेगा कि सामने वाला बंदा जो है मैसेज पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। तो इस प्रॉब्लम को आप अपने व्हाट्सएप में ठीक कर सकते हैं। अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो आपके व्हाट्सएप में जो भी प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को जो है आप आसानी से ठीक कर सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, बताते हैं कि डबल टिक का जो है आप ग्रीन टिक में कैसे बदलोगे। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो यहाँ से वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है। शेयर पर टच करके दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में यहाँ पे न्यू ट्रिक लिख के आप लोग भेज दीजिए। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कि व्हाट्सएप में सिर्फ डबल टिक लग रहा है तो ग्रीन टिक जो है कैसे लगेगा। तो ग्रीन टिक लगाने के लिए आपको अपना व्हाट्सएप खोल लेना है, ठीक है, व्हाट्सएप खोल लेना है और इसके अंदर जो है आपका एक सेटिंग खराब होगा, जिस सेटिंग को आपको सही करना है। तो क्या करना है, ये जो आपको थ्री डॉट दिख रहा है इसके ऊपर टच करके इसके सेटिंग में चले जाना है। अब गाइस इसके सेटिंग में जब आओगे तो यहाँ पर प्राइवेसी सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, जहाँ पे आपको टच करना है। अब यहाँ पे आओगे तो देखोगे एक सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होगा, रीड रिसिप्ट का, तो इसको क्या करना है, ऑन कर देना है। बस यही ऑन करना है और आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है। अब हम बैक आते हैं और यहाँ पे अब जो है मैसेज करते हैं। अब यहाँ पे जो भी मैसेज हम करेंगे तो ये पढ़ेगा सामने वाला बंदा, तो यहाँ पे ग्रीन टिक जो है ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे आएगा। अब देखिए कोई भी मैसेज पढ़ रहा है तो यहाँ पे ग्रीन टिक जो है यहाँ पे आ रहा है। अब इस फ़ोन में भी दिखाते हैं, देखिए इस फ़ोन में हम यहाँ पे मैसेज भेज रहे हैं, इधर से मैसेज भेज रहा है। अभी इस फ़ोन में हम सही नहीं किया, देखिए यहाँ पे भी जो है ग्रीन टिक लग गया और इधर से कोई मैसेज भेजेंगे तो यहाँ भी जो है ग्रीन टिक यहाँ पे लग जाएगा। आप देख सकते हैं अब दोनों तरफ जो है ग्रीन टिक लग रहा है। तो यहाँ पे सामने वाला का तो हमको टेंशन नहीं लेना, हमें अपने फ़ोन का टेंशन लेना है। तो यहाँ पे जो ग्रीन टिक हमें नहीं दिखा रहा था, सिर्फ डबल टिक दिखा रहा था, वो यहाँ पे ब्लू टिक ग्रीन टिक जो है अब यहाँ पे दिखने लगा। तो इस तरह से आप जो है इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप में। गाइस वीडियो कैसा लगा, वीडियो से ज़रा कोई सवाल है तो नीचे आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। उम्मीद है ये ट्रिक आपको काफ़ी बढ़िया लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।